मंच उपर उपस्तित हिमाचल के ही सपूत और भारती अजन्ता पार्टी के कारेकारी अध्यक्स सांसद बाई जगत प्रकास नडडा जी आज जिनके नेत्रुतों में दो साल समाप्त हुए हैं भादपा सरकार के ऐसे हिमाचल सासन के लोगप्रियम मुख्यमंत्री स्रीमान जैराम ढाकूर जी हम सब के वरिष्ट नेता और हिमाचल के पूर्वम मुख्यमंत्री स्रीमान प्रेम कुमार दुमल जी कैंद्र में मंत्री परिशत में मेरे साथी युवान नेता भाई अनुराग ठाकूर जी हिमाचल बादपा के अध्यक्स श्रीमान सत्पाल सत्ती जी हिमाचल के प्रभारी बिहार के मंत्री स्री मंगल पांडे जी यहां के विदायक और मंत्री स्री सुरेश बादवार जी हिमाचल विदान सभा के अध्यक्स श्री राजी विंदल जी श्री सांचद सुरेश कस्यब जी उपस्तित सभी मंत्री गण सांचद गण विदायक गण और आज इस मौके पर इतनी बड़ी संख्या में आये हुए हिमाचल के प्यारे भाईयों और बहनों आप सभी को नमस्कार आज सबसे पहले मैं वीर भूमी देव भूमी हिमाचल की पवित्र भूमी को पवित्र धरा को भारतिय जन्ता पार्टी के करोड़ों कारे करता हो की और से प्रणाम करकर बंदन करकर मेरी बात की सुरुवात करना चाहता हूँ इस भूमी को वीर भूमी इसलिए के चाहे चिन के साथ लडाई हो पाकिस्तान के साथ लडाई हो आतंकवात के खिलाप लडना हो नकसलवात के खिलाप लडना हो भारत माता के लिए बलिदान देने वालों की सूची उठा कर दिखते हैं, तो जो सबसे बड़ी वीरता के साथ लड़ा, वो मेरे हिमाचल का ही वासी उठा है। यहां के वीरों ने कई सालों से, कई यूगों से, मा भारती के लिए सर्वोच बलिदान देने का परमपरा स्थापीत किया है। और पूरे देश के नक्से पर ये वीर भूमी एक मात्र अपने आप में ऐसी भूमी है, जहां चार चार परमवीर चक्र मिलने का सन्मान है। देश का सबसे पहला परमवीर चक्र अगर किसी राज्य के खाते में गया, सन्मान गया, तो मेजर सोमनाथ सर्मा के रुप में एह हिमाचल वासियों के खाते में गया, हिमाचल का गवरव बना। लेटेनेंट करनल ध्यान सिंग थापा, कैप्टन विक्रम बत्रा मरण उप्रांथ और राइफल मेंट संजय कुमार, जो आज भी हमारी सिमाओ की सुरक्सा कर रहे हैं, जीवित परमविर्चक्र पाने वाले बहुत कम योद्धाओं में से वो हैं। चार-चार परमविर्चक्र इस वीर भूमी के खाते में गये हैं। और इसलिए मैं ये वीर भूमी को और विशेश करकर ये वीर भूमी की माताओं को प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवात करना चाहिए। मित्रो आज हम यहां पर भारतिय जन्ता पार्टी की जैराम ठाकुर सरकार के दो साल की पूर्ती के उसर पर इखटा हुए हैं। और भारतिय जन्ता पार्टी की परंपरा है। जब जन्ता जनादेश देती हैं हम इसका हिसाब किताब लेखा जोका लेकर जन्ता के सामने जाते हैं। और मैं मांटा हूँ कि यह बात भारतिय जन्ता पार्टी को सभी रातिदिक दलों से अलग करती। कोई और रातिदिक दल की हिम्मत नहीं है कि काम का हिसाब लेकर हर साल जन्ता के सामने जाए। और हमें जिज़क नहीं है क्युकि भाजपा वाले काम करने के लिए ही सत्ता में आते हैं सत्ता का उप्भोग करने के लिए नहीं आते हैं देर सारी बाते हुई हैं मैं बहुत detail में नहीं जाना चाहता मगर दो तीन चीजे भाई जैराम ठाकूर की सरकार की उपलब्दियों के लिए मैं जरूर कहना चाहता हूँ आज हिमाचल के अंदर अभी तीन बेहनों को माताओं को यहां से गैस वित्रण किया गया गैस की कीट दी गई उसके बाद हिमाचल में एक भी घर ऐसा नहीं है जहां लकडिया कंडे और जलाकर टेहनिया जलाकर खाना बनाना पड़ेगा समस्त हिमाचल के अंदर गैस का चुला पहुचाने का काम आज समाप्त हो रहा है और मैं मानता हूं मोदी जी ने बहुत सोग समझ कर अपने बचपन के दिनों की गरीबी को याद करते हुए यह योजना बनाई थी कि गरीब माता को कितनी तकलीब होती है चोटा सा घर दुए से भर जाता है और यह धुआ सबसे ज़्यादा खाना पकाने वाली माता को सहन करना पड़ता है कोई बुरी यादत न होते हुए भी 400-400 सिग्रेट जितना धुआ उसके फेपड़े में चले जाता है और कम आयू में फाइब्रोसिस होकर वो बिमार हो जाती है आग की जोती चली जाती है और एक करोड़ों माताओं को दुए के इस संताब से मुक्त करने के लिए मोदी जी युज्वला युद्ना लेकर आये थी और आज मुझे कहते हुए घर हो रहा है कि स्री जैराम ठाकूर ने उजोला युद्ना को एक्स्टेंड करते हुए नकेवल घरीब गरोव में हर घर के अंदर गैस का सिलिंडर और बोटल पहुचाने का काम चूला पहुचाने का काम आज समाप्त कर दिया है और मित्रों मैं मानता हुए बहुत बड़ी उपलब जी और अभी अभी बात हुई मोदी जी की आई समान भारत योधना की और आई समान भारत योधना नड़ा साब यहां बैठे हैं मैं उसक्त पार्टी का द्यक्स्ता नड़ा जी स्वास्त मंत्री थे इन्हों ने जितना पेन लेकर जितने लोगों को कंसल्ट करते करते एक संपून योधना बनाई आद देश के पचास करोड घरिबों के लिए वो योधना असिरवाद बुए हर राचा के अंदर हर गरीब को आई समान योधना मिली मगर हिमाचल वालोग को तो और फाइदा मिला जैराम ठाकूर जी ने हिमकेर योधना और आई समान भारत योधना का कॉम्बो बनाकर एक एक हिमाचल वासी को कवर करने का काम किया है और आगे बढ़ाने का काम किया है ये बिमारी बायो वेनों जब गरीब के घर में आती है तर्शीब बिमारी से गरीब की चान नहीं जाती है इसके पिछे जो खर्च होता है वो आने वाली एक पिड़ी को वो रून बर्बाद करने है कई बार तो बाप ही बेटे को कहता है बेटा घर ले चर मैं तो रोग से मरूँगा ये बिमारी से मरूँगा मगर मेरे पिछे जो रून हो जाएगा इस से तेर Kayla परिवार रून के बोद के तले दब कर मर जाएगा और आँख में आशू के साथ वो बेटा घरीब बाप को मरता हुआ देखते हुए घर लेकर आता था आज इस योद्नाओं से पांच लाग तक का सभी खर्चा नरेंद्र मोदी सरकार और जैराम ठाकुर सरकार दे रही है इससे बहुत बड़ा फाइदा आज हिमाले के लोगों को होने वाला है अभी अभी 2019 में चुना हुआ मैं हिमाचल के हर मत्लाता का रदय से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने चारो चार सिटे मोदी जी की जोली में डाले देश बर से 300 से ज्यादा सिटे जीत कर फीर एक बार मोदी जी प्रधान मंत्री बने और मित्रो मोदी जी पहली बार भी प्रधान मंत्री बने दूसरी बार भी प्रधान मंत्री बने मोदी जी की काम करने का तरीका ऐसा है कि कुछ काम ऐसे होते है जो सिर्फ वो ही कर सकते कई सालों से पहली टम में जब प्रधान मंत्री बने कई सालों से इस देश का सेना का जवान वन रेंक वन पेंसन को मांगता था मगर कॉंग्रेस वाले 40-40 सालों से वन रेंक वन पेंसन की मांग पूरी नहीं करते थे मोदी जी ने एक ही साल में वन रेंक वन पेंसन की मांग को समाप्त करकर अब तक 35,000 करोड रुपया मेरे सेना के रिटायर जवानों के घर में ज्यादा बिदने का काम नरिंद्र बोदी सरकार ने किया है देश की सुरक्सा का मामला हो कॉंग्रेस की सरकार दस साल चली सोनिया मनमोहन जी की सरकार चली पाकिस्तान से हरोज आलिया मालिया जमालिया घूस जाते थे हमारे जवानों के सर काट कर ले जाते थे और देश के प्रधान मंत्री के मुझे उपने निकलता थे सिमाओं को खुला छोड़ा हुआ थे मोदी जी की सरकार बनी पाकिस्तान को लगा कि ऐसे ही चलेगा मगर उनको मालूम नहीं था एक कॉंग्रेस की सरकार नहीं है एक भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार मौनी बाबा मन मौन सिंग प्रधान मंत्री नहीं है चपपनीच के सिने वाले नरेंद्र मोदी प्रधान मंत्री वन्तिके उन्होंने गलती कर दी उरी में हमला किया पुलवामा में हमला किया मगर इस नरेंद्रमोदी सरकार ने इस बादपास सरकार ने दस ही दिन के अंदर सर्जिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में गुज़ कर आतांकवादियों को खतम करने का काम और उसके बाद समग्र दुनिया का भारत को देखने का नजरिया बढ़ला समग्र दुनिया के अंदर कुछ गिने चुने इक्का दिक्का देश अपने सिमाओं के अतिक्रमन का जवाब दे पाते थे आज वो दो देश जो अमेरिका और इसराहिल की सुची थी उसमें तीसरा नाम मेरे और आपके महान भारत का जोड़ने का काम नरेंद्र मोदी जी ने अभी नट्डा जी ने बताया हम सब बत्पन से नारा लगाते थे कि एक देश के अंदर दो निसान, दो विधान, दो प्रदान नहीं चलेंगे अगर कुछ नहीं, मैं भी 13 साल का था तब से नारा लगाता था पचपन का हो गया, कुछ नहीं हुआ, आपने 300 सिटो के साथ नरेंद्र मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाया, मोदी जी ने पाँच अगस को धारा 370 को उखाड कर फैंक देने का काम किया आज हमारा कस्मीर भारत मता के मुगुट मनी के नाम तरह सुसोभीत हो रहा है और ऐसा ही तिरंगा कस्मीर के अंदर आस्मान की बुलंदियों को छुता हुआ, आज भैरा रहा है, पूरी दुनिया को संदेश दे रहा है कि कस्मीर भारत का अखन हिस्सा है मित्रों, राम जन्मुम के लिए भी कॉंग्रेस की सरकान बहुट टाल मटोल की जब भी केस आता था, कॉंग्रेस के नेता जाकर बताते थे, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं मुझे तो मालू में नहीं पड़ता था, उनके पेट में दर्थ क्या था अभी सुप्रीम कॉर्ट में केस चला, और सुप्रीम कॉर्ट ने निने दे दिया कि वो ही बुमी पर जहां प्रभुस्री राम जन में थे आस्मान को छूने वाला राम मंदीर बनने वाला है मित्रो देश का भी भाजन हूँ उसक्त धेर सारे लोग दोनों देशों में रहे यहां बहुत सारे मुसर्मान भाई रहे वहां बहुत सारे हिंदू सीख बहुत जैन इसाई रहे दो देशों के प्रदान मंत्री के बीच में एक समझोता हुआ 1950 में नहरू लियाकत समझोता हुआ और यह तै हुआ कि दोनों देश अपने अपने यहां अलब संख्यों को की रक्सा करेंगे भारत में इस समझोतों का विश्वास के साथ निर्वहन करना भी चाहिए इस देश के अंदर माइनोरिटी का हर व्यक्ति सुरक्षित रहना चाहिए मेफूज रहना चाहिए इसकी रक्सा करने की हमारा संविधानिक दाईत्व है मगर पाकिस्तान में यह नहीं हुआ बांगलादेश में यह नहीं हुआ 30 प्रतिसत 23 प्रतिसत की आबादी घटकर 3 प्रतिसत और 7 प्रतिसत हो दर्म के आदार पर प्रतर नहों लगे लगे लाखो लाखो लोग यहां आए लाखो करोरो लोग जो यहां है वो चाहते थे कि आपका वादा था भारत ने वादा किया था माहत्मा गांधी जी ने वादा किया था प्रधान प्रधान मंत्री जवालाल जी ने वादा किया था राजेंद्र बाबु ने वादा किया था संविधान ने वादा किया था हमें नागरिक बनाईये हम नर्क की जिनगी जी रहे इलाको करो रो लो इनके पास न नागरीकता थी ना घर था ना नौकरी थी ना स्वास्त की सुविधाई ना सिख्सा थी खोई उनकी सूद नहीं लेता था और नरेंडरा मोदी जी ने हिम्मत करकर एखों करोडों सरनार थी जो आये थे उनको नागरिक्ता देने की पहल की Citizenship Amendment Bill लेकर आए वो और वो आज Citizenship Amendment Act बन चुका है मैं देश की जंटा को कहना चाहता हूँ और विशेज कर Minority के मभाई और बेनो को कहना चाहता हूँ ये बील अब बन चुका एक्ट बारत सरकार की वेबसाइट पर है एक कॉंग्रेस पार्टी, कॉंग्रेस एंड कंपनी अप्पाय फेला रही है कि इससे Minority की मुसल्मान भाईयों की नागरिक्ता जाने वाली मैं चैलेंग देता हूँ यहां से राहूल वाबा को ये पूरे एक के अंदर एक भी जगह पे किसी की भी नागरिक्ता लेने का अगर प्रावधान है तो कुपिया आप बता दीजे मैं आज इस देश के सभी नागरिकों को कहने चाहता हूँ इस देश एक बील के अंदर एक के अंदर कहीं पर भी किसी की भी Minority की भी नागरिक्ता चिनने का प्रावधानी नहीं है बांगलादेश पाकिस्तान अफगानिस्तान से जो Minority वाले भाई आये हैं उनको नागरिक्ता देने का प्रावधान है देने का प्रावधान प्रूपया आप अपप्रचार मत करिये देश की सांती को मत तोड़िये लोगों को घुमराह मत करिये या तो आपके पास तथ्थे है तो जनता के सामने लेकर आईए कि कौन से प्रावधान के अंदरे प्रूविजन है मित्रों मैं आपको कहना चाहता हूँ मोदी जी ने बड़े हिम्मत के साथ एक के बाद एक के बाद एक फैसले किये हैं और मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि सबसे बड़ा काम आजादी के कई सालों बाद लगबग लगबग सत्तर के दसक से बारत ब्रश्टाचार की बाद सुनता आया था और ये दस साल की कॉंग्रेस की जो सरकार बनी मन महुन सिंग की बारा लाग करोर के गपले घोटाले ब्रश्टाचार किये ब्रश्टाचार जैसे आम सब्द हो गया वो प्रश्टाचार को समाप्त करने का काम भी नरेंद्र मोधी जी ने किया छे साल हो गए हमारे दुश्मन भी हम पर ब्रश्टाचार का आरोप नहीं लगा सकते धेर सारे नए कानून नए नीड़े करके देश को विकास के रास्ते पर आगे ले जाने का काम किया और हम आने वाले दिनों में पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनोमी बने इसका रास्ता नरेंद्र मोधी जी ने प्रसस्त किया बहुत सालों से दो ट्रिलियन डॉलर की इकोनोमी पर हम स्तगीत थे एक ही पांच साल के अंदर एक ट्रिलियन डॉलर को बढ़ाने का काम किया और मुझे पूरा भुरोस्वा है कि अगली बार जब हम जनता का असिरवार लेने मोधी जी के नित्रुतों में आएंगे पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनोमी बना कर आएंगे तो और हमाचल के लिए भी यही लक्स रखा है पहली ग्लोबल इन्वेस्ट्मेंट समीथ हुई जैराम ठाकूर के नेत्रुत में मोधी जी भारत सरकार के प्रदानमंत्री आसिरवाद देने आएंगे उन्हेंने सभी उद्योग पत्यों को कहा यह माचल तो मेरा अपना है बेखौप होकर इन्वेस्ट्मेंट करिए मैं आपके साथ खड़ा हूं और मित्रो 85,000 करोड रुपय के मोई हुए और 85,000 करोड करोड के मोई हुए मैंने देखा था स्टेटमेंट कॉंग्रेस के नेताओं का कि यह तो काग जी कारेवाई है काग जी कारेवाई है अभी तीन महिने भी नई हुए कितने महिने हुए जराम भई दो महिने ही समाप्त हुए कुछ दिन हुए है 85,000 करोड में से 13,000 करोड रुपय का आज ग्राउंड ब्रेकिंग सेरिमनी आज अभी दूपयर को होने चाहाँ 13,000 करोड के इंवेस्टमेंट को जमिन पर दो महिने से कम समय के अंदर उताना ये बहुत कठीन चीज है मैंने भी राज्य सरकारों का हिस्सा रहा हूं इसलिए मैं आज सारवर्जनिक रुप से बाई जयराम ठाकूर को बधाई देना चाहता हूं कि आपने हिमाचल के विका देना चाहता मगर उन्होंने जो जन्मंच कारेक्रम किया है इसका जरूर मैं हादुवाद देना चाहता हूं 42,000 से ज़यादा जन शिकायते प्राप्तूई 18 कारेक्रमों में और इसकी 88 प्रतिसत सिकायतों का निप्ठारा जन्मंच के माध्यम से बाई ये भारती जन्ता पार्टी की सरकार जो आपके असिर्वात से बनी वो लोगों के साथ समवाद करने वाली सरकार हैं लोगों को सुनने वाली सरकार हैं और मित्रो मैं मानता हूं कि चाए हिमकेर योदना हो, मुख्यमंत्री सेवा संकल भेलपलाइन हो, वृद्धावस्ता पेंचर हो, या हिमाचल भूहिनी सुविदा योदना हो, मुख्यमंत्री सावलंबन योदना हो, या बागवानी की आए दोगुना करने का लक्स हो, हर शेत के अंदर हिमाचल सरकार आगे बढ़ रही है और हिमाचल वालों को तो मैं कहना चाहता हूं धेर सारे राज्यों को इर्शा हो रही है क्योंकि आपका तो ऐसा है भाई कि नैनियाल में खाने जाए और माप परोशने बेट जाए मोधी जी का विशेस लगाव रहा हिमाचल के लिए और इसलिए मोधी जी पहली टम में जब प्रदानमंत्री बने तूरं थी उत्तर पुर्वक के श्चेत्रों की तरज पर जो कॉंग्रेस पार्टी ने साट चालीस का नुपात कर दिया था मोधी जी ने फिर से हिमाचल के विकास के लिए केंद्र कांस्तान साथ प्रतिसत से बढ़ा कर 90 प्रतिसत करकर बहुत बड़ी घिप्ट बहुत बड़ी सौगात हिमाचल के भाईयों बेनों को दिया रोतांग टरनल इसको अटल जी के नाम से करकर आगे बढ़ाया गया और कभी कोई नहीं सोता था कि ये टरनल समाब्थ हो जाएगी 21 जन्वरी को नड़ा जी यहां बैठे हैं बड़ी पसो पस में थे वो स्वयम मंत्री थे और हिमाचल के लिए आगरा से कहना थुड़ा संकोज भी होता है कि मेरे राज्य के लिए बात करता हूँ मगर वो गए मोदी जी के लिए और कहा कि साब मेरा राज्यत छोटा तो है मगर पहाड़ी राज्य है दिक्कते स्वास्त की बहुत है एक एम्स यहां पर हो जाए तो बहुत बड़ी सुविदा हो जाएगी और मोदी जी ने तुरंत करा जिजक्य मत एम्स ले जाईए और 2019 म आपताय आती हैं इसके लिए एक कैंद्र द्वारा एंडी आरेप बटालियन भी स्विक्रूत करकर लोगों की जान बचाने का काम यह भारती जनता पार्टी की मोदी सरकार ने किया 95 करोड के अलग-अलग प्रोजेक्ट लिए और नेशनल हाईवे के लिए तो मैं मानता हूं हिमाचल ने मोदी जी को हमेशा के लिए याद करना पड़ेगा कोई राज्य के अंदर 79 69 नेशनल हाईवे नहीं दिये गए यहाँ पर लगबग लगबग 79 नेशनल हाईवे दिये जिसमें से 58 का डिपी आर जैराम ठाकूर जी ने समाप्त कर दिया है विडिपदर जी की सरकार थी डाई साल हो गए एक भी रोड का डिपी आर नहीं दे पाये थे हमने दो साल में जैराम ठाकूर जी की सरकार ने 58 डिपी आर देने का काम कर दिया है भोलेंड रोड परवानु सिमला धर्मसाला सिमला किरतपूर मंडी मनाली ये भी दिये गए आई आएम दिया गया सिरमोर के धोलाकूआ में मेडिकल कॉलेज जैसे नड्डा जी ने कहा तीन दिये गए पंद्रह अजार करोड की रेलवे की चार बड़ी योदनाय दी गई उडान का पकेट दिया गया और पीजी आई सेटेलाइट सेंटर दिया गया और मंडी में अंतराष्टी हवाई अद्डा लाने का भी कारेवा ही अभी चल गए यह धेर सारे काम नरेंद्र मोधी सरकार ने हिमाचल के लिए मंजूर किये और जैराम जी ने दुरूद कती से इस पर काम करवाने का काम किया मित्रो उपर नरेंद्र भाई और नीचे जैराम ठाकूर जी यह जो कॉंबिनेशन है ना यह इमाचल के लिए मनी कंचन का योग है मनी कंचन का योग मनी कंचन योग बहुत रेरली होता है और मित्रो ओर एप ओपी किया सियाचिन बथ्था लगबग दुना कर दिया पुनवर्सन के लिए धेर सारे काम जितने लोगों को 60 साल में पुनवर्सन किया गया था इससे ज्यादा लोगों को रिटाइड फोज्यों को रोजगारी देने का काम हमने 5 साल के अंदर किया है मित्रो मुद्रा बैंक योधना के तहट 2,60,000 जवानों को लौन देने का काम किया जो लगबग 4,000 करोड की होती है लगबग 11,00,000 खाते जंदन योधना के खुले सौबाग योधना के तहट लगबग 13,000 लोगों को बिजली देने का काम किया 82,50,000 LED बल्ट दिये गए 1,13,000 बहनों को गेस का सिलिंडर दिया गया 65,000 घरिवों को घर देने का काम भारत सरकार ने किया और लगबग लगबग 1,75,000 सौचाले बना कर हर घर में माताओं और बहनों को सर्म से मुक्त करकर सौचाले देने का काम भारत के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी सरकार ने किया लगबग 226 से ज्यादा पंचायतों को भारत नेट से जुड़ा मुद्रा स्वार्थ का दिया जहनों सोधी योदना के 56 कैन रखुले गए और मित्रो सबसे बड़ी बात है इस सब चीजों पर को एक पांच साल में जमिन पर उताड़ा जाए दूसरी सरकार योजना बनाती थी दूसरे पांच साल चले गए तीसरी सरकार बजेट देती थी तीसरे पांच साल चले गए चौथी सरकार भूमी पुजन करती थी चौथे पांच साल चले गए और पांचवी सरकार इसको भूल जाती थी प्रोजेट कभी खतम नहीं होती थी नरेंद्र मोदी जी ने कारे संस्कूर्टी निर्मित की है हमारी सरकार भूमी पुजन भी करती है और उद्गाटन करने का काम भी हमारी ही सरकार है और इस कारे संस्कूर्टी से आजे देव भूमी वीर भूमी एचोटा सा राज्य विकास के पत पर चल पड़ा है और मोदी जी के नेत्रुत में पूरा देश विकास के पत पर तो चलाई है अपने सालों पुरानी सबीस समस्याओं को समाप्त करने का काम भी मोदी जी ने किया है